आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए प्याज के पराठे की recipe, जो कि आप इस तरीके से बनाते हैं, मिनटों में पराठे बनकर तैयार हो जाते हैं।
तो यहाँ पर लिया है एक मैंने मिक्सर जार और इसमें डाले हैं मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू काट कर, कच्चे आलू हैं ये। और यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्च हैं और प्याज है जो पाँच से छः हैं, ये छोटे साइज़ के प्याज हैं। और प्याज की क्वांटिटी थोड़ी मैंने ज़्यादा रखी है क्योंकि ये प्याज के ही पराठे बना रही हूँ मैं। दो इंच है जो अदरक का टुकड़ा है और पाँच से छः लहसुन की कली हैं और इसे पीस कर एक पेस्ट बना लेते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने आटा लिया है, एक कप के आसपास ये आटा है। और जो हमने प्याज का पेस्ट बना कर रखा है वो डाल देंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर प्याज का पेस्ट मैंने डाल लिया है और जो इसमें लगा है ये जार में पेस्ट, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और आट, आटा लगाते वक्त वो वो पानी यूज कर लेंगे। और यहाँ पर मसाले डाल रही हूँ मैं, मैंने आधा टीस्पून है जो मिर्च पाउडर डाला है और हल्दी पाउडर भी आधा टीस्पून है, धनिया पाउडर आधा टीस्पून और नमक है जो स्वाद के हिसाब से लेंगे। आप तीखा और भी अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। यहाँ पर मैंने कुटी हुई लाल मिर्च भी डाली है थोड़ी सी, और जो पहले डाला था मैंने मिर्च पाउडर वो कश्मीरी मिर्च थी जो कि तीखी कम होती है। और साथ ही है जो मैंने हींग डाली है थोड़ी सी, और एक बड़े साइज़ की प्याज जो कि बारीक करके डाली है। हल इस इस तरीके से प्याज डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है पराठे में। और एक चम्मच है जो तेल डाला है मैंने, ताकि ये पराठे है जो अच्छे से क्रिस्पी बने। और इन सभी मसालों को इस आटे में करेंगे मिक्स। आटा गूंद लेंगे, जैसे आटा गूंदते हैं वैसे ही। और इसमें डाल लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी। और मैंने आटे का डो लगा दिया है देखिए। और मैं इसे ढककर रख देती हूँ दस मिनट के लिए। और दस मिनट बाद है जो इसे फिर से एक बार चिकना कर लेंगे, ताकि पराठे बनाते वक्त कोई परेशानी ना हो। इसे एकदम चिकना कर लेंगे। और इसे चिकना करने के बाद मैं इसकी लोइयाँ तोड़ लूँगी।
तो यहाँ पर देखिए सभी आटे की लोइयाँ तोड़ लिया मैंने और लोइयाँ बनाकर रख लेंगे ताकि पराठे झटपट से बनकर तैयार हो जाएं। और ये देखिए लोइयाँ बनाकर रख ली हैं और जिस तरीके से रोटी बनाते हैं सेम वैसे ही सूखा आटा लगाएंगे थोड़ा सा और इसे थोड़ा सा बेलेंगे और इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा सूखा आटा और इसे फिर फोल्ड कर लेंगे और फिर से ही इसके ऊपर तेल लगाएंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा सूखा आटा। इससे क्या होगा, हमारा पराठा है जो कहीं लेयर वाला बनकर तैयार होगा और खाने में जो एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बनेगा। देखिए इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाइए। आटे में भी मैंने तेल डाला था, इसे बहुत ही क्रिस्पी पराठे बनकर तैयार होते हैं। और बेल लेंगे इसको। अगर आप सफ़र में जा रहे हैं, लंबे सफ़र पर, तो आप एक बार इस तरीके से पराठे बनाकर देखिए और आप सफ़र में भी इस तरीके से बनाकर ले, ले जा सकते हैं। झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। ये दस से पंद्रह मिनट लगते हैं इस पराठे को बनाने में। और ये देखिए इस तरीके से एक साइड से इसे पलट लेंगे सिकने के बाद और डाल देंगे इसके ऊपर तेल, ऑयल, आप जो भी खाते हैं पराठे बनाते वक्त जो भी यूज करते हैं। तो मैंने इसके ऊपर लगाया रिफाइंड ऑयल और इसे दबा दबा कर इसे अच्छे से सेक लेंगे चारों तरफ से। और इसी तरीके से सभी पराठे हैं जो बना लेंगे। और यहाँ पर देखिए दूसरा तरीका बता रही हूँ मैं। यहाँ पर इसको थोड़ा सा बेल लेंगे लोई को और बीच में इस तरीके से कट लगा लेंगे और सूखा आटा और तेल लगाकर आप इस तरीके से भी तीन कोण वाला पराठा बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से फोल्ड किया और फिर इसे इस साइड और यहाँ पर ये जो बचा है पार्ट इसको ऊपर रख देंगे। इस तरीके से भी बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने एक एक करके पराठे हैं जो सभी बना लिए हैं। और आपने वीडियो अब तक लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर लीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और कमेंट बॉक्स में आप एक मैसेज ज़रूर छोड़िए कि वीडियो आपको कैसा लगा। आज के वीडियो में ही इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद। और आप एक बार इस तरीके से प्याज के पराठे।